कैबिनेट मुंत्री सत्पाल महराज एक बार फिर से नाराज है वैसे तो उनकी नाराज की समय समय पर उठती रहती है कभी-कभी राजनेतिक मसले भी रहते हैं लेकिन इस बार नाराज की इस कदर आई कि गुस्से में लाल पीले हो गए और बहुत कुछ कह भी गए उन्होंने कि कुछ लोग हैं जो उन्हें धोका दे रहें उन्हें बेकूफ बनाया जा रहा है देखे इस वीडियो को क्या कुछ दर्द छलक रहा है सत्पाल महराज का केविट मंत्री सत्पाल महराज का दर्द फिर छलका है और इस दर्द को मंत्री सत्पाल महराज ने खुद बया किया है सत्पाल महराज का कहना है कि उन्हें धोखा दिया जा रहा है उन्हें बेवकूप बनाया जा रहा है और उन्हें कुम्राह करने की कोशिश की जा रही है दरसल केवलिट मंत्री सत्पाल महाराज का एदर्द सिजाई विभाग की बैठक में चरक पड़ा था वो विभागे अधिकारियों के रवईय से नाराज दिखाए दिये उन्हें बैठक में कहा कि बार संभावित इलाके में सफाई की जानी थी लेकिन विभागे अधिकारी उनसे जूट बोलते रहे कि वो सफाई कर रहे है मौके पर दिखावे के लिए जेसी भी खड़ी कर दी गई इस जौरान मंतरी सक्पाल महराज गुसे से तम तमा गए उन्हें कहा कि अधिकारी उन्हें धोखा दे रहे हैं मंतरी से जूट बोला जा रहा है अधिकारियों का रवईया गुमराह करने माला है वे मंतरी को ही बेवकूब बनाने में तुले हुए है ऐसे अधिकारियों के खिलाफ कारवाई की जाएगी पर दिखाने के लिए ख़डा किया वैंकि उसके किया कुछ नहीं नहीं आप बता दो उतने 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 उसकी फोर्स में उपानी के जल प्रवा में जैसी भी क्या करेगा तो फिर आप एक्शन लीजिए यह बहुत अमना बता रहा हुआ आप जिस नंग से काम हो रहा है न कर रहे हैं यह केवल एक दिखावा कर रहे हैं और मैं इसको टॉलरेट नहीं करूगा किसी एक इमत पर अच्छा देखिए जैसी भी सुबह आई 11 बचे उससे क्या रिपोर्ट किया कि नहीं साब रात से काम कर रही है यह शाम से काम कर रही है एक जूड़ बोला मंद्री को गल्ट इंफर्वेशन दी मुर्गेशन जी देख लीजिए और इतना थेस्ट था जब जब कम लवल था तब काम करना चाहिए था तो किया ने अब पाने का प्रभाज यादा हो गया वहाँ जैसी भी हुशन ही सकते ही वो पोर्ट लैंड लाना पड़ता वहाँ पर पोर्ट लैंड की बाते करने लगे तो जैसी भी क्यों खरीदी वहा करवाई कीजिए ताकि ऐसा कोई करें नहीं और मंत्री को डिसीग ना करें यह माकत देखिए ला गर्स देखिए उन लोगों के लिए दिन डिकन डिसीग ना मंत्री है उनसो फूल ना मंत्री सत्पाल महरायश सिचाई विवाक की अधिकारीं के रवये से नारास्ते उन्होंने बैठक में ही विवाकी सची उसे कहा कि ऐसे अधिकारीं के खिलाब कारवाई की जानी चाहिए जो उन्हें धोके में रखते हैं और उनको बेकुफ बनाने की कोशिश करते हैं